नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में एक बार फिर से स्वागत है। रूस यूक्रेन war में पिछले 2 हफ्तों से आप लगातार ये खबरें सुनते आ रहे होंगे कि यूरोप के सभी देश एक के बाद एक करके यूक्रेन को टैंक सप्लाई कर रहे हैं। शुरुआत में पोलैंड से हुई, फिर इसमें कूदा स्पेन, फिर पुर्तगाल ने कहा हम भी टैंक भेजेंगे, फिर ब्रिटेन ने ऐलान कर दिया कि हम भी अपनी तरफ से टैंक भेजेंगे, फिर अंत में जर्मनी ने भी ऐलान कर दिया। जर्मनी का ऐलान सबसे बड़ा है क्योंकि यूरोप के सभी देश अलग अलग टैंक भेज रहे हैं। इसमें से जर्मन की टैंक सबसे एडवांस और शक्तिशाली माना जाता है। वहीं अमेरिका ने भी अपना सबसे एडवांस टैंक अब्राहम को भेज दिया है। जर्मन की लेपर्ड 2 टैंक की खासियत यह है कि इस टैंक से परमाणु हमला भी कर सकते हैं, लेकिन यूक्रेन को इस खासियत की जरूरत नहीं है, बल्कि इस टैंक की दूसरी खासियत की जरूरत है जो काफी चर्चा में है। वो ये है कि छोटे न्यूक्लियर हमला को भी झेल सकता है, क्योंकि रूस ने यूक्रेन को पिछले कई महीनों से धमकी दे रहा है कि आप पीछे नहीं हटे तो हम आपके खिलाफ छोटे टैक्टिकल न्यूक्लियर अटैक कर सकते हैं। और ऐसी स्थिति में रेडिएशन फैलने से जर्मनी की लेपर्ड टैंक यूक्रेन के लिए बढ़िया ऑप्शन हो सकता है। इस टैंक से आप बायोलॉजिकल और केमिकल हमले कर सकते हैं और इससे बच भी सकते हैं। अभी तक जितनी भी लड़ाई हुई है वो जंगल, पहाड़ और दलदल एरिया में हो रहा था, जिससे रूस को काफी नुकसान हो रहा था। लेकिन अब सिचुएशन बदल चुका है। वार अब आमने सामने समतल मैदानी एरिया में हो रहा है और रूस यूक्रेन के स्वागत के लिए बड़े बड़े टैंक लेकर खड़ी है। ऐसे में यूक्रेन ने यूरोप से अलग अलग टैंक की डिमांड की है। लड़ाई अब खुले मैदान में है, इसलिए सैनिक लड़ाई नहीं लड़ सकते क्योंकि सैनिकों के लिए छिपने की कोई जगह नहीं है। इसलिए बैटल होगी टैंक टू टैंक, दोनों देशों की टैंक आपस में लड़ेंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात, यूरोपीय देश ये चालाकी कर रहे हैं कि रूस के पास एक ही कैटेगरी के टैंक हैं जिसकी एक कमजोरी और एक मजबूती है, और यूरोपीय देश के पास अलग अलग प्रकार के टैंक हैं, जैसे कि अमेरिका का अब्राहम टैंक। इसका बाहरी कवच इतना मजबूत है कि हैवी से हैवी एंटी टैंक मिसाइल को भी झेल सकता है। माना जा रहा है कि ये टैंक युद्ध में सबसे आगे रखा जाएगा, उसके बाद कोई और दूसरा टैंक उसके खासियत के हिसाब से रखा जाएगा। इसी बीच रूस के राष्ट्रपति का कहना है कि तुम सब आओ बैटल ग्राउंड में, सबको देख लेंगे। तो दोस्तों अभी के लिए इतना ही। आगे की अपडेट देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।